Hello everyone, welcome back to this analysis video. So कल ट्यूसडे है और कल किस तरीके से हमारे पास यहाँ पे ट्रेड्स बन रहे हैं nifty और bank nifty में, क्या हमारे पास सेटअप बन रहे हैं, कैसे trade करना है nifty और bank nifty का, हमेशा की तरह इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कल के लिए, राइट। और बिटकॉइन में भी एक अच्छा trade बना हुआ है जो मैं आपको, अगर आप जो भी मेरे साथ बिटकॉइन में option trading कर रहे हैं, आप लोग जो भी आप मुझे फॉलो कर रहे हो बिटकॉइन में option trading के लिए, सो बिटकॉइन का भी trade बना हुआ है जो कि मैं लास्ट में उसका भी आज बताऊँगा आपका trade. फिलहाल हम लोग पहले डिस्कस करेंगे nifty और bank nifty का कल से कल के लिए क्या trade बन रहा है, राइट। अच्छा, कल का क्या होने वाला है उससे डिस्कस करने से पहले एक बार हम ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि आज क्या trade बने थे। तो आज हमारा ये वाला trade बना था। कल वाली वीडियो में मैंने आपको ये बता, ब-, बताया था कि, अ, मंडे को हमें कैसे trade करना है nifty और bank nifty में, राइट। तो trade आपको बताया, अ, ये वाला दिया था मैंने, उसमें यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि ये लेव-, अ, जो हमारा ये लेवल है ये यहाँ पे था। अभी तो लेवल्स जो है मैंने अपडेट कर दिए हैं, तो ये लेवल जो है पहले हमारा यहाँ पे था, ये कल के हिसाब से मैंने अपडेट करे। सो मैंने आपको बोला था कि अगर इस लेवल के ऊपर जाएगा, राइट, और वापस इस लेवल के नीचे आएगा तो हमें क्या करना है, इस लेवल को ब्रेक करने के बाद वापस नीचे आता है तो हमें रिटेस्ट पे पुट का trade लेना है और यहाँ इधर कहीं तक का हमें टारगेट बनाना है, राइट। बड़े आराम से देखो bank nifty ने वही किया, इस लेवल के ऊपर गया, वापस नीचे आया और हमारा यहाँ पे पुट का trade दिया। देख रहे हो, ये होती है एनालिसिस जिसको हम बोलते हैं price action, राइट। तो price action हमेशा बहुत अच्छे से काम करती है। I hope आप लोगों ने ये trade कैप्चर कर लिया होगा। अच्छा, आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि मैंने इसके अलावा और भी कुछ trade दिए थे, तो देखो यस, मैं मार्केट में, अ, चार्ट पे बनने से पहले आपको सारी कंडीशंस बता देता हूं कि अगर ऐसा होगा तो आपको ये करना है, राइट। तो यहाँ पे मैंने आपको बोला था, एक और trade दिया था bank nifty में कि अगर इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट मिलता है ना तो हमें कॉल का trade लेना है, ले सकते हैं, राइट। और छोटा मोटा हम टारगेट कैप्चर कर सकते हैं यहाँ तक का, वो मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पे ब्रेकआउट तो मिला, बट यहाँ पे ऑलमोस्ट देखो पूरा टारगेट तक जा चुका था, राइट। जब ब्रेकआउट मिला डे हाई, यहाँ पे रिजेक्शन बहुत सारी मिल रही थी, तो पहले तो आप लोगों को यहाँ पे trade अवॉइड कर, अ, कर देना चाहिए था खुद ही। बट फिर भी मैंने आपको Telegram पे, अ, इसके बारे में अपडेट करके बता ही दिया था कि हमें कॉल का trade अवॉइड करना है, bank nifty का रिस्की है trade. आप जाकर देख लेना Telegram पे, मैंने आपको पूरा मैसेज में बता रखा है, अ, कि कॉल का trade रिस्की है। फिर उसके बाद हमारा यहाँ पे पुट का trade बन गया, हमने ये वाला trade कैप्चर कर लिया। तो ये वाला trade आप लोगों ने I hope capture कर लिया होगा। उसके बाद, अ, nifty में भी मैंने आपको एक trade दिया था। nifty में जो है हमारा, अ, ये था, nifty का ये जो लेवल था हमारा यहाँ पे, ये वाला लेवल हमारा यहाँ पे था, ये तो मैंने अभी अपडेट किया है कल के अकॉर्डिंग, बट यहाँ पे ये लेवल था। मैंने आपको बोला था कि अगर इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट मिलता है तो हम कॉल का trade लेंगे, राइट। जब ब्रेकआउट मिला था, ब्रेकआउट मिलते ही मैंने आपको Telegram पे अपडेट कर के बता दिया था, वॉइस मैसेज में एक्सप्लेन कर दिया था पूरा कि यहाँ पे nifty का जो ब्रेकआउट मिला है वो फेल हो सकता है, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि bank nifty में हमें पुट का trade मिल गया था सेम टाइम पे, और अगर bank nifty में पुट का trade मिला है तो मार्केट bank nifty अगर नीचे जाएगा तो nifty भी नीचे जाएगा, तो nifty उसको फॉलो करेगा, राइट। सो इस वजह से मैंने आपको पूरा मना कर दिया था nifty का भी कि trade अवॉइड कर सकते हो अगर चाहो तो, रिस्की बहुत ज़्यादा है, bank nifty में trade करो, bank nifty सेफ है, राइट। ये सारी चीज़ें मैंने बताई थी। तो ये सारे अपडेट्स प्लस कल वाली वीडियो देखी होगी आपने अगर मेरी एनालिसिस वीडियो, प्लस Telegram पे सारे अपडेट्स फॉलो किए होंगे, आज का दिन आपका बहुत ही अच्छे से प्रॉफिट में गया होगा, क्योंकि इस trade में आराम से हमारा छब्बीस सौ सत्ताईस सौ रुपये का इस वाले trade में पर लॉट का प्रॉफिट हमें मिला है, राइट। तो अगर आपने दस लॉट से भी trade किया है तो आराम से आपका बीस पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट निकला होगा ट्रेल करके। I hope आपने देखा होगा। ओके, अब हम बात कर लेते हैं एक बार कल क्या हमें कल के लिए trade करना है, राइट। सो सबसे पहले बात कर लेते हैं nifty की, कल क्या ट्रेड्स बन रहे हैं कल के लिए। कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताना, जो भी आप प्रॉफिट करते हो trade देख के, एनालिसिस वीडियो देख के प्रॉफिट करते हो, मुझे कमेंट करके बताया करो, मज़ा आता है तो, राइट। सो ये रहा हमारा nifty के लिए, nifty के फ्रेश लेवल्स कल ट्यूसडे के लिए, और कैसे ट्रेड्स लेने हैं। देखो यहाँ पे ध्यान से देखना जो मैं बताने वाला हूँ। सो हमारे पास ये लेवल्स हैं, राइट। हमें देखो वेट करना पड़ेगा एक सेकेंड, यस हाँ देखो हमें ना वेट करना है कि मार्केट जब nifty जो है हमारा जो ये वाला लेवल है, कॉल का trade तभी बनेगा जब nifty 19,435 का जो ये लेवल है इस लेवल को ऊपर ब्रेक कर दे, राइट, तभी हम कॉल का trade ले सकते हैं। सो हम कल देखेंगे अगर nifty ये जो हमारा 19,435 का लेवल है, अगर nifty हमारे इस लेवल को ऊपर ब्रेकआउट देता है और कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो रीटेस्ट पे इस लेवल के कॉल बाय कर सकते हैं, जिसका हम फुल टारगेट यहाँ तक का फाइनल टारगेट जो है वो रख सकते हैं, और ये हमारा लेवल रहेगा 19,523 का। फर्स्ट टारगेट हमारा ये रहेगा 19,474 का, जहां पे आपको ट्रेल करना है 60-70% लॉट्स जो है अपने यहाँ पे ट्रेल कर लेना, और फिर आप फाइनल टारगेट के लिए वेट कर सकते हो बाकी बचे हुए लॉट्स के साथ। अगर आपके पास लॉट्स कम है तो यही आपका फाइनल टारगेट है, इसके ऊपर और नहीं जाना है बिल्कुल भी, ठीक है। तो एक trade ये हो गया। कुछ भी अगर आपको समझ नहीं आता तो एक बार रिपीट करके देख लेना वीडियो को, ताकि डाउट क्लियर हो जाए। नोट्स भी बना लेना, आप, आप में से काफ़ी सारे लोग हैं जो नोट्स बना लेते हैं, जो भी मैं वीडियो में बता रहा हूँ, स्टॉप पॉज कर करके वीडियो को और नोट्स बना लेते हो, ताकि आप कल मार्केट जब ओपन हो तो उसके बेस पर trade करते हो। ये भी कर सकते हो, बहुत अच्छी चीज़ है वो, राइट। सो मैंने क्या बोला, nifty अगर हमारे इस लेवल को ऊपर ब्रेकआउट देता है 19,435 को, तो रिटेस्ट पे कॉल का trade लेंगे, यहाँ तक का हम फाइनल टारगेट बनाएंगे। 19,523 का ये लेवल है, फर्स्ट टारगेट ये रहेगा हमारा 19,474 का। यहाँ पे मैक्सिमम लॉट्स बुक कर लेना, मतलब सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लॉट्स कम से कम बुक कर लेना, ज़्यादा लॉट्स वाले फाइनल टारगेट यहाँ तक का आप ट्रेल कर सकते हो। फिर कम लॉट्स हैं तो सारे लॉट्स आप यहीं पे एग्जिट कर देना। ये हो गया एक trade हमारा nifty के लिए। दूसरा trade क्या बनेगा, देखो दूसरा trade बनेगा हमारा यहाँ पे। सो, हमारे पास पुट का trade जो है ये बनेगा, अगर हमारा जो ये लेवल है 19,301 का ये लेवल है, अगर nifty हमारे इस लेवल के नीचे आके ब्रेकआउट देता है और इस लेवल के नीचे जो हमारा ये nineteen thousand three zero, nineteen thousand three zero one ये जो लेवल है, अगर nifty हमारे इस लेवल को नीचे ब्रेकआउट देता है, कैंडल नीचे क्लोज हो जाती है, तो फिर हम रीटेस्ट पे इस लेवल के पुट बाय कर सकते हैं, जिसका टारगेट हमारा ये लेवल रहेगा, राइट। 19,201 का ये हमारा फाइनल टारगेट रहेगा।
बीच में हमारे पास एक ये लेवल है 19,252 का, जिस पे आपको 70% लॉट्स 80% लॉट्स कम से कम बुक कर लेने हैं, राइट। कम लॉट्स वाले फाइनल टारगेट आपका ये रहेगा, बिल्कुल भी ट्रेल नहीं करना। ज़्यादा लॉट्स वाले ट्रेल करो यहाँ पे और फाइनल टारगेट आप यहाँ तक जो है बुक कर सकते हो। अब देखो ये बहुत बड़ा टारगेट है, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो छोटा टारगेट शायद आपको लग रहा हो, बट छोटा नहीं है। यहाँ से यहाँ तक का 50 पॉइंट्स का टारगेट है nifty का, तो आप सोचो कितना बड़ा प्रॉफिट देगा ये, राइट। आराम से आपको बारह सौ रुपये का प्रॉफिट, तेरह सौ रुपये का प्रॉफिट देगा पर लॉट। और यहाँ तक का अगर आप कैप्चर करते हो तो दो ढाई हज़ार रुपये का प्रॉफिट आपका रखा हुआ है इस trade में, तो बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा पर लॉट का, जो बता रहा हूँ मैं आपको कैलकुलेशन, राइट। सो nifty में ये दो कंडीशन बन रही है, इसके अलावा और कुछ नहीं बनेगा। क्लास में जो आपको मैंने बता रखा है अगर वो सेटअप बनेगा तो वो तो बिल्कुल आपको लेना ही है। जैसे कि आपका आज nifty में यहाँ पे एक trade बना था क्लास का सेटअप, अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर बनाया हुआ था, सॉरी यहाँ पे बहुत ही अच्छे से इसने एक हेड एंड शोल्डर जो है बनाया हुआ था, जिसका मार्केट ने पूरा टारगेट दिया है बड़े आराम से। तो I hope आप लोगों ने ये वाला trade भी कैप्चर किया होगा। मैंने नहीं किया क्योंकि मेरा बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हो चुका था bank nifty में, तो ओवर trading करने की जरूरत क्या है, बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया था उसने। सो nifty का ये हो गया, nifty की कंडीशंस है, राइट। अब हम बात कर लेते हैं bank nifty की। अच्छा, bank nifty का डिस्कस करने से पहले ना मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि आप में से, देखो, आप में से नहीं, मतलब हमारे जो BullScout कम्युनिटी है, जो BullScout मेंबर्स हैं, काफ़ी अच्छी हमारी फैमिली है, आपको पता ही है, जो भी Subscribers हैं Telegram पे, यूट्यूब पे। बट कुछ लोग शायद हमसे जलते बहुत ज़्यादा हैं, कॉमेंट्स में आके नेगेटिव कमेंट्स करते हैं, राइट। नेगेटिव कमेंट्स बिना समझे कुछ भी कमेंट्स करते हैं। जैसे अभी कल कमेंट आया था मेरे पास एक, मतलब बहुत सारे आ रहे हैं, तो कल तो मेरे पास प्रूफ भी है उस चीज़ का, तो मैं आपको दिखाऊंगा। कल मेरे पास एक कमेंट आया यूट्यूब हमारे वीडियोस पे, आ, कल वाली शायद एनालिसिस वीडियोस या उससे पहले वाली पे, कि आ, मेरा लॉस हो गया, राइट, मेरा trade में लॉस हो गया, पता नहीं क्या देखा था मैंने, एनालिसिस वीडियो देखी नहीं देखी पता नहीं है, बट लॉस हो गया, किसी ने कमेंट किया। सो, आप में से ही किसी ने जो वीडियोस देखते हैं, एनालिसिस वीडियो देखते हैं और trade लेते हैं, प्रॉफिट करते हैं, राइट, बहुत अच्छी बात है। आप में से शायद सुधाकर ने किया था कमेंट, उनको उसको रिप्लाई किया और पूछा कि भाई लॉस कैसे हो गया, सर ने तो जो trade दिया था उसमें टारगेट मिला है, प्रॉफिट हुआ है, अपडेट्स दिए हैं, तो लॉस कैसे हो गया। तो उसको दो तीन बंदों ने बोला, आप में से दो तीन लोगों ने बोला रिप्लाई करके, तो फिर उसने अपना कमेंट डिलीट कर दिया। और फिर पता है मेरे पास क्या रिप्लाई आता है, अब देखो मेरे पास रिप्लाई आता है, फिर उसका Instagram पे मैसेज आता है मेरे पास, देखो Instagram का मैं दिखाता हूँ, ये देखो Instagram पे मेरा मैसेज आता है, आ, सर सो सॉरी सर, मैंने रैंडमली कमेंट पोस्ट किया, मैंने बस अपना लॉस बताने के लिए किया था। फिर मैं बोला भाई गलत बात है ये तो, तो कह रहा है डिलीट कर दिया। तो ऐसे जो लोग हैं ना, ये जो कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, देखो Instagram पे मैसेज आया था मेरे पास, सो ये रैंडम कमेंट्स करते हैं नेगेटिविटी फैलाने के लिए बस, राइट। तो अगर मैं नहीं देख रहा हूँ, मैं रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग देख रहे हो। सो ये अगर ऐसा कुछ भी आता है, नेगेटिविटी फैलाने की कोशिश करता है कोई कमेंट्स में या कहीं पे भी, तो ये आप सबकी जिम्मेदारी है कि उसको रिप्लाई करो। टूट पड़ो भाई उस पर, क्यों ऐसे गलत नहीं बोलना चाहिए किसी को भी यहाँ पे।
सो टूट पड़ो उस पर कि भाई रीज़न बता क्या कैसे लॉस हुआ, क्योंकि देखो अगर आप सारी चीज़ें फॉलो कर रहे हो अच्छे से तो आपको पता है कि यहाँ पे हमें लॉस नहीं होता, या तो प्रॉफिट होता है या तो हम कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करते हैं trade से, राइट। अगर सारी चीज़ें हम लोग अच्छे से फॉलो करते हो आप लोग, जो भी मैं बोलता हूँ, राइट। सो टूट पड़ा करो, कमेंट्स में पूछा करो भाई ऐसे कैसे कमेंट कर रहा है जो भी है। तो अच्छी बात है आप में से सबने रिप्लाई किया उसको, क्योंकि काफ़ी मैं परेशान हो चुका हूँ ऐसे लोगों से, क्योंकि जलते बहुत हैं लोग, उनको विश्वास नहीं हो पा रहा कि हमें डेली ट्रेड्स मिल रहे हैं, राइट। तो ये बहुत गलत बात है। एनीवेज uh, चलते हैं और आगे। अच्छा, कुछ लोग और भी बोल रहे थे कि सर लाइव आया करो। देखो लाइव का यार मैं सिंपल सा एक बताऊंगा बात आपको। अगर मैं आप सबको पता है कि आप लोग बोलते हो कि डेली ट्रेड्स बनते हैं हमारे, बहुत अच्छे ट्रेड्स बन रहे हैं, तो आप लाइव भी आया करो। अब देखो लाइव आने का ना आने का मेरा रीज़न क्या है, लाइव मैं सिंपल सी बात ये बोलना चाहूँगा कि मैं एक Trader हूँ, राइट। मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं Trader हूँ। यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह ये सब इसलिए बनाता हूँ ताकि आ, मुझे थोड़ा बहुत मज़ा आता है और चलो आप लोगों से बात वगैरह हो जाती है, थोड़ा सा टाइम पास हो जाता है, क्योंकि Trader का टाइम जो है trade करने के बाद पूरा खाली रहता है, तो थोड़ा सा मज़ा आ जाता है, टाइम पास हो जाता है। तो मैं एक Trader हूँ, यूट्यूबर नहीं हूँ, राइट। अब एक बात बताओ, जितना मैं प्रॉफिट कर रहा हूँ बड़े आराम से मेरा आधे घंटे एक घंटे में हो जाता है। अगर मैं यूट्यूब पे लाइव आऊँगा तो चार पाँच घंटे मैं लाइव बैठूंगा, राइट, पूरे टाइम बोलता रहूँगा, और इसका फ़ायदा क्या है, क्यों मेरा वो उस उससे क्या फ़ायदा होगा बताओ। मेरा इतना इतनी मेहनत करने की मेरे को ज़रूरत क्या है कि चार पाँच घंटे में लाइव आके बैठूं और वहाँ पे मैं बोलता रहूँ, चीज़ें करता हूँ, मेरा उससे क्या फ़ायदा है। मेरा चार घंटे में कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा, मेरे यहाँ पे आधे घंटे में एक घंटे में इतना अच्छा trade मिलता है, प्रॉफिट लेता हूँ आराम से और एग्जिट हो जाता हूँ trade से। मैं लाइव स्ट्रीम करूँगा तो मुझे क्या प्रॉफिट मिलेगा। देखो लाइव स्ट्रीम वही कर रहे हैं जो trade नहीं कर रहे हैं, राइट। आप देख लेना जिनकी भी आप लाइव, मुझे पता है लाइव स्ट्रीम क्यों बोल रहे हो, क्योंकि काफ़ी लाइव स्ट्रीमर्स आ गए हैं यूट्यूब पे। सो आप देखो ज़रा लाइव स्ट्रीमर जो है खुद trade ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, और फिर आप मुझे एक बार यहाँ पे बताना आके, ठीक है। सो मेरा काम है भाई trade करना, और जो भी आपको trade देता हूँ वो बहुत अच्छे से काम करता है और मेरा वही काम है, राइट। एनीवेज आप सीखो, प्रॉफिट करो। अब बात कर लेते हैं एक बार bank nifty की। मुझे ये कुछ बात, बातें बतानी थी जो मैंने बता दी हैं, दोबारा आप लोग मत पूछना बोलना इस बारे में। Bank Nifty, so bank Nifty का क्या trade बन रहा है वो एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। तो bank nifty में हमारे पास ये लेवल्स हैं, ठीक है। bank nifty में हमारे पास ये लेवल्स हैं। हमें क्या करना है, हमें कॉल का trade जो है ना थोड़ा सा इसमें रिस्की है, जब तक कि bank nifty हमारा ये लेवल, ये वाला लेवल कॉल का trade ना अभी बिल्कुल भी ख़राब है, यहाँ पे ना बार बार यहाँ पे नीचे ऊपर भागे, कहीं भी भागेगा। तो कॉल का trade अगर कोई क्लास का सेटअप बनेगा बिल्कुल आप ले सकते हो उसके बेस पे, बट अभी अगर हम एनालिसिस के अकॉर्डिंग देखें तो अभी यहाँ पे ना कॉल का trade सेफ नहीं है, जब तक जब तक हमारा ये लेवल जो है ना 45,414 का, जब तक bank nifty इस लेवल को ऊपर ब्रेक नहीं करता ना तब तक हम कॉल का trade नहीं ले सकते। तो अगर मान के चलो कि इन केस अगर ये ब्रेक कर देता है, अच्छा खासा मूव आ गया, गैप अप ओपन ओपनिंग हो गई मार्केट में, राइट, तो हमें क्या करना है, जो ये हमारा लेवल है 45,414 का, अगर bank nifty हमारे इस लेवल को ब्रेक करता है ना तो आप इसके रीटेस्ट पे कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक का टारगेट कैप्चर कर सकते हो। और ये लेवल है 45,662 का, राइट। फर्स्ट टारगेट आपका ये वाला लेवल रहेगा 45,529 का, ठीक है। सो ये आपका trade बनेगा और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें भी हो जाएगा, बहुत अच्छा दो सौ, अ, ढाई सौ पॉइंट्स का टारगेट है। तो कम लॉट्स वाले सारे लॉट्स आप यहाँ पे ही एग्जिट कर देना, बहुत अच्छा इसमें भी प्रॉफिट हो जाएगा, 100 पॉइंट्स का प्रॉफिट होगा जो कि बहुत अच्छा प्रॉफिट देगा, अ, 100 पॉइंट्स का प्रॉफिट होगा जो कि काफ़ी अच्छा, अ, हो जाएगा आपका, उसमें रिटर्न ऑन कैपिटल काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। यहाँ पे ज़्यादा लॉट्स वाले 60-70% लॉट्स बुक करके फाइनल टारगेट आप यहाँ तक का कैप्चर कर सकते हो, ठीक है। ओके, अब बात कर लेते हैं, अभी ये शायद ना बने trade, बट अगर बनता है तो आप ये trade ले सकते हो। कल उसके अलावा क्या हो सकता है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखो ये वाला जो trade है ना, अभी जो मैं अब, अब बताने जा रहा हूँ, ये थोड़ा सा रिस्की है, तो, अ, सब लोग ना करो इसको, ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखो, अ, हमारे पास ये लेवल्स हैं, राइट। अभी यहाँ पे क्या करना है, bank nifty अगर साइडवेज ओपन होता है, राइट, और ऊपर जाके इस लेवल से रिजेक्शन लेता है, अगर ये हमारा लेवल है 45,053 का, ठीक है। सो अगर bank nifty साइडवेज ओपन होके इस लेवल पे जाके रिजेक्शन लेता है तो आप इस लेवल पे पुट बाय कर सकते हो, जिसका टारगेट आपका फाइनल यहां तक का रहेगा, और ये लेवल है आपका 44,723 का। ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला कि अगर bank nifty साइडवेज ओपन होता है और इस लेवल पे जाके यहाँ पे रिजेक्शन ले, लेवल है हमारा 45,053 का, तो आप यहाँ पे जब अगर रिजेक्शन लेगा तो पुट बाय कर सकते हो, जिसका टारगेट आपका यहाँ तक का रहेगा 44,723 का ये टारगेट है। फर्स्ट टारगेट आपका ये वाला लेवल रहेगा 44,882 का, जहां पे आपको 70% लॉट्स कम से कम बुक कर लेने हैं और फिर आप फाइनल टारगेट के लिए ट्रेल कर सकते हो। कम लॉट्स वाले आप सारे लॉट्स यहाँ पे बुक करना, ट्रेल नहीं करना, क्योंकि आपके पास ट्रेल करने का ऑप्शन है नहीं, ठीक है। ज्यादा लॉट्स वाले ट्रेल कर सकते हो। ये हो गया। अगर in case bank Nifty sideways open होके इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो कॉल का trade मत लेना, ब्रेक अगर, ब्रेक अगर करता है तो कॉल का trade मत लेना, आप वेट करना, वापस अगर ऊपर जाए और वापस अगर इस लेवल को अगेन नीचे ब्रेकआउट दे दे फिर से और कैंडल यहाँ पे फिर से क्लोज हो जाए, तो फिर आप रीटेस्ट पे यहाँ पे पुट बाय कर सकते हो। अगेन फाइनल टारगेट ये वाला लेवल, फर्स्ट टारगेट आपका ये लेवल, वही सेम चीज फॉलो करना है, ठीक है। क्या बोला मैंने कि अगर साइडवेज ओपन होके इस लेवल पे रिजेक्शन लेगा तो आप पुट बाय करोगे, यहां तक का फाइनल टारगेट रहेगा, फर्स्ट टारगेट ये रहेगा। बट अगर रिजेक्शन नहीं लेता है और इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो फिर आपको कुछ नहीं करना, कॉल का trade नहीं लेना, आपको वेट करना है इस लेवल के वापस अगर नीचे आके ब्रेकआउट दे दे, कैंडल क्लोज हो जाए वापस से हमारे इस लेवल के forty four, uh, forty five thousand five three का लेवल है, तो फिर आप रीटेस्ट पे पुट बाय करोगे और यहां तक का फाइनल टारगेट और ये फर्स्ट टारगेट। ये हो गया हमारा bank nifty का trade, ठीक है। बट bank nifty अगर हमारा इस लेवल को नीचे ब्रेकआउट देता है ना तो trade मत लेना, अगर मार्केट ओपन होते ही, हो सकता है सेकेंड हाफ में नीचे चला भी जाए, बट स्पेशली फर्स्ट हाफ में अगर मार्केट bank nifty इस लेवल को नीचे ब्रेकआउट देता है तो बहुत रिस्की है trade, ध्यान रखना, फेल हो सकता है। तो यहाँ पे पुट का trade अवॉइड करोगे पूरी तरीके से, ठीक है। ये हो गया हमारा bank nifty का। nifty की कोई कंडीशन रह तो नहीं गई ना, एक बार मैं बता देता हूँ, nifty का भी एक बार देख लेता हूँ। नहीं, nifty का तो सारा बता दिया मैंने। सो nifty की दो कंडीशन बताई मैंने आपको और bank nifty की तीन कंडीशन बताई है। अगर इसमें से कुछ बनता है trade तो आप ले सकते हो। देखो सिंपल सी बात है, हमारा जो फोकस रहता है वो ये रहता है कि हमें अच्छे से ट्रेड्स लेने हैं, क्वालिटी trade और price action पे फोकस करना है, और बस आपको वही चीज़ें देखनी है, बाकी और चीज़ें क्या हो रहा है छोड़ दो। अब एक बार बात कर लेते हैं बिटकॉइन की भी, बिटकॉइन में क्या trade बन रहा है। देखो बिटकॉइन में हम लोग option trading कर रहे हैं, आप लोगों को पता ही है, जो नए हैं उनको बता रहा हूँ। सो बिटकॉइन में हमारे पास यहाँ पे जो trade बन रहा है option trading के लिए, बाय के लिए, अब जिनको अगर देखना है तो एक बार पूरा देख लो, मैं आपको बता दूंगा अभी कैसे trade करना है, वो भी एक, एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा अगर आप नए हो तो। बाकी जो ऑलरेडी कर रहे हैं मेरे साथ बिटकॉइन में option trading, उनको मैं ये trade दे रहा हूँ। देखो हमारे पास ये लेवल्स है, ये वाला लेवल है हमारा thirty thousand six five two का, बिटकॉइन का हमारा लेवल है ये वाला thirty thousand six five two का। सो अगर बिटकॉइन हमारा इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे देना तो फिर आप इस लेवल के रीडर्स पे कॉल बाय कर सकते हो और यहां तक का फाइनल टारगेट बना सकते हो। Thirty one thousand two eight two का ये फाइनल टारगेट है, बिटकॉइन का trade है। अगर यहाँ पे बिटकॉइन जो है अगर यहाँ पे ऊपर आता है और हमारे इस आ, हमारा बिटकॉइन अगर जो है ऊपर आता है और इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे दे, thirty thousand six five two का लेवल है, तो फिर आप रीटेस्ट पे कॉल बाय करोगे और यहाँ तक का टारगेट लोगे, ठीक है। इस लेवल पे रीटेस्ट पे कॉल बाय करोगे और यहाँ तक का फाइनल टारगेट रहेगा thirty one thousand two eight two का ही लेवल है। बीच में देखो हमारे पास ये दो लेवल है, जो कि हमारा ये फर्स्ट टारगेट है और ये सेकंड टारगेट है और ये फाइनल टारगेट है। तो अकॉर्डिंग टू your जो भी आपकी क्वांटिटी है उसके बेस पे आप ये ट्रेल करोगे। तो फर्स्ट टारगेट आपको यहाँ पे बुक करना है, सेकंड टारगेट आपको यहाँ पे ट्रेल करना है। और ये लेवल्स कौन से हैं, thirty thousand eight seven five का लेवल है और ये है thirty one thousand seventy eight का लेवल है, राइट। तो ये आपका trade बनेगा। उससे पहले ना अभी bank nifty सॉरी उससे पहले थोड़ा बिटकॉइन अभी इधर उधर भागेगा, थोड़ा साइडवेज फंसा हुआ है, तो छोटे मोटे ट्रेड जो है आप लोग खुद ले ही सकते हो, राइट। और अच्छा अब बात कर लेते हैं option trading अगर करनी है तो क्या करें, तो आप लोग क्या कर सकते हो। अच्छा जो छोटे मोटे ट्रेड्स बन रहे हैं उसके लिए आप सबके लिए देखो मैंने डिस्क्रिप्शन जो सॉरी जो आप सबके लिए एक डिस्कशन ग्रुप बनाई रखा है, राइट। जो भी आप सबको पता ही है कि डिस्कशन ग्रुप बना रखा है आप लोगों को, तो जो भी आप लोग यहाँ पे ट्रेड्स एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हो, बातें कर सकते हो, वो लोग आप करते ही हो, जैसे आप लोग देखो कर रहे हो और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी कर रहे हो, that's very good. मैं जो trade दे रहा हूँ उसको फॉलो करो, साथ में यहाँ पे आप दूसरे एक दूसरे से डिस्कशन करके ट्रेड्स लेते हो, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है डिस्कशन ग्रुप जो मैंने आप लोगों के लिए बना रखा है। बाकी जो प्राइवेट ग्रुप है वहाँ पे मैं आपको अपने ट्रेड्स जो है वो देता हूँ। तो ये दोनों ग्रुप का एक्सेस जो भी है अगर आपको चाहिए, इन दोनों का एक्सेस चाहिए, यहाँ पे देखो कितना अच्छा अच्छा प्रॉफिट हुआ है, वन one hundred and seventy percent का, वन हंड्रेड एंड सेवेंटी परसेंट। और बाकी लोग भी देखो यहाँ पे trade जो करते हैं, देखो यहाँ पे ये था, राइट। सो अगर आपको इसका एक्सेस चाहिए प्राइवेट ग्रुप का, तो इसका मैं आपको बता देता हूँ कैसे लेना है। काफ़ी लोगों के मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं कि कैसे करना है, कैसे करना है, तो उसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने वीडियो डाली थी तो उस पर आपके कमेंट्स आए, तो एक बार देख लो, समझ में आ जाएगा। सो आपको क्या करना है, देखो ये है हमारा अपना जो BullScout चैनल, आपको पता ही है जिस पे आप वीडियो देख रहे हो। तो अगर आपको trading सीखनी है, option trading सीखनी है बिटकॉइन में, तो आप पहले जाओगे मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में, ठीक है। यहाँ पे देखो आपको मैंने ये वीडियो बना के दे रखी है पूरी crypto option trading for beginners, पूरी प्लेलिस्ट एक बार देख लेना। मैंने भी मेहनत लगा के, टाइम लगा के यहाँ पे वीडियो बनाई है, आप लोगों को देखना है, थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा, पूरा डिटेल में समझा रखा है। और इसको देख के फिर आप trading सीख सकते हो, option trading कैसे करनी है बिटकॉइन में या फिर किसी भी क्रिप्टो कॉइन में, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको प्राइवेट ग्रुप का जो दिखाया उसका अगर एक्सेस चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है उसको ज्वाइन करने का। प्लस यहाँ पे अगर जाओगे ना अबाउट पेज पे, तो यहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। अबाउट पे जाना और यहाँ पे नीचे जाओगे तो यहाँ पे देखो आपको दिख रहा है ये वाला Crypto Private Group, ठीक है। तो यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। कैसे ज्वाइन करना है, इस पर जब क्लिक करोगे तो आपके पास ये फॉर्म आएगा, यहाँ पे ये फॉर्म आएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप है, देखो अगर आप option trading करोगे तो आपको कोई प्लेटफॉर्म चाहिए। तो प्लेटफॉर्म जो मैं यूज़ करता हूँ वो है Delta Exchange का ये प्लेटफॉर्म। सो यहाँ पे Delta Exchange पे आपको अकाउंट क्रिएट करना है, क्योंकि trading करनी है तो आपको Delta Exchange मतलब या जो भी प्लेटफॉर्म है वो तो चाहिए होगा। तो अगर आपको प्राइवेट ग्रुप में चाहिए एक्सेस तो Delta Exchange पे अकाउंट क्रिएट करना है मेरे इस लिंक के थ्रू, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ फंड्स ऐड करने हैं और फिर आप मुझे ये फॉर्म फिल करके और मुझे Telegram पे मैसेज कर देना, that's it. मैं आपको उसमें एक्सेस दे दूंगा प्राइवेट ग्रुप में। अच्छा, ये उसके बाद ना एक और अपडेट है कि जो अपना Delta Exchange है जहाँ पे हम लोग trade कर रहे हैं, जहाँ पे हम Delta Exchange जो है जहाँ पे हम लोग trade करते हैं, उसमें एक और बहुत अच्छी चीज़ हो गई है कि अपना जो हम फंड्स है, आप लोगों को पता है कि हमें थोड़ा सा एक बड़ा सा बड़ा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता था फंड्स ऐड करने के लिए, डिपॉजिट करने के लिए, विड्रॉ करने के लिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा ईजी हो गया। अब देखो कैसे, यहाँ पे जो है, एक सेकेंड, यहाँ पे पहले हम लोग डिपॉजिट करते थे, विड्रॉ करते थे, तो हम वजीर एक्स को यूज़ करते थे और फिर हम वहाँ पे विड्रॉ करते थे, राइट। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फीचर आ गया है डायरेक्ट, आप Delta Exchange में भी आप डायरेक्ट जो है Delta Exchange से आप डायरेक्ट जो है फंड्स विड्रॉ कर सकते हो बैंक में, बैंक अकाउंट में। अब आपको वजीर एक्स को यूज़ करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे अगर जाओगे ना विड्रॉ पे, तो यहाँ पे देखो विड्रॉ टू बैंक, इस पे क्लिक करना, ठीक है। यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे यूएसडीटी ऑफ कोर्स और यहाँ पे ऑन मेटा रखना है। यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट अपना ऐड करना है, जैसे मैंने अपना ऐड कर रखा है बैंक अकाउंट, विड्रॉ भी किया था मैंने अभी, बैंक अकाउंट आपको ऐड करना है और यहाँ पे जितने भी फंड्स विड्रॉ करने हैं आप यहाँ पे कर सकते हो। मिनिमम आपको थर्टी यूएसडीटी जो है विड्रॉ करना पड़ेगा, मिनिमम थर्टी यूएसडीटी आपको विड्रॉ करना होगा, जिस पे चार्ज लगेगा वन यूएसडीटी का, जो कि बहुत कम है।
चार्ज भी आपका बहुत कम लगेगा विड्रॉ करने का, बहुत ही कम चार्ज लग रहा है, और जो वजीर एक्स में हम करते थे ना उससे भी बहुत कम चार्ज लग रहा है। सो जितना भी आप करोगे यहाँ पे, तो जितना भी करो, चाहे आप थ्री हंड्रेड भी करोगे तब भी आपको उतना ही चार्ज लगेगा वन यूएसडीटी का, which is very good, right. तो मैंने अभी टेस्ट कर लिया इसको, काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। देखो मैंने अभी टेस्ट किया था, टेस्ट करने के लिए मैंने थर्टी यूएसडीटी लगाए, विड्रॉ किए थे, जिसमें से वन यूएसडीटी चार्ज कटा था और ट्वेंटी नाइन यूएसडीटी मेरे बैंक अकाउंट में ये ट्रांसफर हो गए थे और आ भी चुके हैं, मैंने देख लिया। और अभी विड्रॉ फिर से मैंने फिर फाइनल किया हुआ है, सात सौ डॉलर का विड्रॉ किया हुआ है। सो ये अभी प्रोसेस में है, वो आ जाएगा। ये मैनुअली प्रोसेस करते, जो Delta Exchange की टीम है वो मैनुअली सारी चीज़ें देखती हैं जो भी आपके विड्रॉल होते हैं, तो उसके बाद वो अप्रूवल देते हैं मैनुअली सबको, ताकि कोई गलती वगैरह ना हो, और उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में आता है। तो इसलिए थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है विड्रॉ में, बट पैसे आ जाएंगे क्योंकि मेरे आ गए थे। तो ये मैंने विड्रॉ किया हुआ है, तो अगर ये आ जाएगा तो फिर मैं और भी विड्रॉ करने, कुछ मेरे पास फंड्स पड़े हैं इसमें। सो अभी पंद्रह सौ थे तो मैंने आधे विड्रॉ करे हैं और कुछ मैं और विड्रॉ या ऐड करूंगा, देखूंगा, अभी टेस्ट कर रहा हूँ इसको। तो आप यूज़ कर सकते हो इसको। तो ये भी बहुत अच्छा आ गया, अब आपको हैसल फ्री हो गया सब कुछ। प्लस यहाँ पे जो अगर ऐड करना है फंड तो उसका तो है ही ईजी, यहाँ पे बाय डिपॉजिट और बाय कर सकते हो डायरेक्ट आप उसके थ्रू। ऑन मेटा पे जाओगे तो डायरेक्ट आप यूपीआई के थ्रू आप यहाँ पे फंड्स ऐड कर सकते हो, राइट। फंड्स ऐड करने का भी डायरेक्ट यूपीआई के थ्रू हो गया और विड्रॉ करने का भी डायरेक्ट बैंक में हो गया, तो बहुत ईजी हो गया। तो ये आप और भी ज़्यादा ईजी हो गया Delta Exchange को यूज़ करना, इसलिए मैं Delta Exchange को प्रेफर करता हूँ। एनीवेज ये देख लेना और प्लेलिस्ट चेकआउट कर लेना अगर आपको सीखना है option trading कैसे करनी है, तो पूरी प्लेलिस्ट आप सबके लिए मैंने बना रखी है, वो आपको आ, मैंने दे ही दिया, तो वहाँ पे आप देख के आ, पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, प्लस मैंने आपको दिखा दिया, तो वहाँ पर देख लेना चैनल में। एनीवेज आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आप नए हो तो। वीडियो पे वीडियो को लाइक और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया करो आप कितना प्रॉफिट करते हो ऑन डेली बेसिस, जो भी होता है मुझे कमेंट्स में बताया करो, ठीक है। और जो भी नेगेटिविटी फैला रहे हैं कमेंट्स में, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उनको टैकल करो। ये सब आप देखो, ये सब मैं नहीं देखूंगा, मैं बस आपको trade दूंगा, आप बाकी सारी चीज़ें आप देखो, ठीक है, आप लोगों को कैसे करना है। और ओके, बहुत अच्छी चीज़ है। अब मिलते हैं कल। All the best guys, thank you so much, bye bye, see you.